कोटा में बीते दिनों पुलिस लाइन इलाके में फॉकिंग वाहन में लगी आग का एक संसनी खेस वीडियो सामने आया है वीडियो है तो रॉंग्टी खड़े कर देने वाला लेकिन इस वीडियो में एक की बाद एक दो पुलिस कॉंस्टेवलों की दिलेरी भी देखने को मिली है इस वीडियो में दिख रहा है कि जलते वे फॉकिंग वाहन में एक जवान इसलिए कूदा की उसे लगा कि वाहन के अंदर कोई फसा हुआ है उसी को निकालने के लिए ओंप्रकाश नाम का जवान जलते हुए वाहन में कूद पड़ा और चंद पलों में वे आग की लप्टों से घिर गया और फिर नीचे घिर पड़ा इस तड़पते हुए जवान को बचाने कोई आगे नहीं आया लेकिन पुलिस के ही एक जवान ने इसे बचाने की कोशिश की वे उसके पास गया और उसे दूर तक खीचने की कोशिश की बाद में उसे पुलिस जीप से ही अस्पताल भिजवाया गया आई ये सुनते हैं पुलिस जवान की जुबानी की आखिर उस रात जब फौगिंग वाहन में आग लगी थी तो क्या मनजर उनके सामने था चला गया उसने जाते हैं और फिर बाद में बच बिचारा नीचे कूर गया तो जलता हुआ कोदा खापी जल चुका था लगबग 50 परसेंट के लगबग जल चुका था फिर मैंने से देखाने के असर मिने उसी वक्त दोर करके भाग के उसको उठा के लाया और उसको जलते ह को बुजाया दोल मिट्री से और फिर फोरन एम्बूलेंस को 108 को को कोल किया 108 नी आया उससे पहले थाने की बोर घड़ा थाने की जीव आ गई थी तो हम तोसे उस एक ते को हमने उसमें रखके और ओस्पिटल एमबेस वास्त तो चार भी जवाया अभी इस समय वह साहत तार कास पॉनिश्टेबल स्रीमा नेश्पिशाव के बंगले पर लगा हुआ था